जब कोई पेरेंटहुड में कदम रखता है तो एक तरफ खुशी और एक्साइटमेंट होती है, वहीं दूसरी तरफ शिशु की सेहत को लेकर टेंशन भी होती है, जिम्मेदारी भी होती है। तो आज Hello Doctor segment में हम बात करेंगे कि आप अपने शिशु की देखभाल कैसे कर सकते हैं, खास तौर से अगर ये उनकी पहली सर्दी या गर्मी हो। तो उसके लिए हमारे साथ खास एक्सपर्ट स्टूडियो में मौजूद हैं, आइए उनका स्वागत करते हैं। हमारे साथ हैं Dr. Saurabh Khanna, आपका स्वागत है हमारे शो में।
नमस्ते।
आप हैं head department of neonatology and paediatrics, C K Birla hospital, Gurugram.
साथ ही welcome करना चाहेंगे Dr. Sugandha Arya का। नमस्कार डॉक्टर साहब, गुड मॉर्निंग।
नमस्कार।
आप Professor नियोनेटल पीडियाट्रिक्स Safdarjung अस्पताल से। तो Dr. Sugandha, क्योंकि आप इंचार्ज हैं मदर निकू की, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है Safdarjung अस्पताल का, mother newborn intensive care unit, तो इस इसका क्या ऑब्जेक्टिव है?
yes, हाँ जी। बहुत अच्छा किया कि आज आपने ये आ, मुद्दा उठाया, क्योंकि ये एक नई चीज़ है जो हमने 2017 में एक रिसर्च के दौरान शुरू किया था, ये देखना कि अगर बच्चा माँ के साथ रहता है, बीमार बच्चा, आपको पता है कि जब बच्चे पैदा होते हैं, जो हेल्दी स्वस्थ बच्चे होते हैं उनको तो माँ के पास ही भेज दिया जाता है, पर जो बच्चे बीमार होते हैं, समय से पहले के बच्चे पैदा होते हैं, वज़न में कम होते हैं, उनको नर्सरी लेके जाते हैं, जिसको हम नियोनेटल आईसीयू बोलते हैं।
हम्म हम्म
बच्चा वहाँ रहता है, माँ पोस्टनेटल वार्ड में रहती है या घर चली जाती हैं और बीच बीच में आके बच्चे को देखती हैं। यही हम सालों से हर जगह ऐसे ही करते आए हैं। लेकिन इस स्टडी के दौरान हमने देखा कि अगर हम माँ को आईसीयू में बच्चे के साथ रखते हैं तो इससे बच्चे की रिकवरी अपनी बीमारी से बहुत जल्दी होती है, उनको दूध ज़्यादा मिलता है बच्चे का, कंगारू मदर केयर करने से गर्माहट मिलती है और ये बच्चे जल्दी ठीक होते हैं। और स्टडी ने पाया 25% मृत्यु दर कम हो जाती है अगर बीमार बच्चे अपनी माँ के साथ आईसीयू के अंदर रहते हैं।
ओके।
तो ये रिजल्ट्स देखते हुए अब हमने अगस्त में लास्ट लास्ट ईयर Safdarjung में एक 40 बेडेड अब हम चला रहे हैं एक बाहर के बच्चों के लिए मदर निकू, जो बच्चे Safdarjung के बाहर पैदा होते हैं और Safdarjung रेफर होते हैं
हम्म
जी।
ट्रीटमेंट के लिए।
जी डॉक्टर सौरभ, जब एक बच्चे का जन्म होता है तो वो जो बाहरी टेम्परेचर है, बाहरी वातावरण है, उसमें उसको स्टेबल करना कितना ज़रूरी हो जाता है और क्या वो पहली वो चीज़ें होनी चाहिए जो अपनाई जाए?
देखिए, ये बहुत ही अच्छा चीज़ है जो हमने डिस्कस कर रहे हैं आज, क्योंकि टेम्परेचर मैनेजमेंट, एक बच्चे का टेम्परेचर मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हमारे बच्चों की जो केयर होती है वो उसके अराउंड चलती है। अगर बच्चे बाहर का टेम्परेचर बहुत गर्म होगा तो बच्चा अपना टेम्परेचर नहीं रेगुलेट कर सकता, वो फीवर आ सकता है उसको।
हम्म ओके।
अगर बाहर बहुत सर्दी होगी तो बच्चा अपना टेम्परेचर नहीं रेगुलेट कर सकता, इसलिए बाहर के एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग, बाहर के वेदर के अकॉर्डिंग बच्चा ठंडा हो सकता है, जिसे हम कहते हैं हाइपोथर्मिया।
ओके।
अब ये चीज़ें इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर हाइपोथर्मिया होता है, जैसे कि अगर बच्चे को ठंड लगी और हमने उसको एडिक्वेटली कवर नहीं किया और केयर नहीं किया, तो उसकी वजह से शुगर लेवल भी लो हो सकते हैं, बच्चे की ग्रोथ नहीं होती है और कॉम्प्लिकेशन आती हैं।
हम्म हम्म।
इसलिए ये जो केयर है ये शुरू हो जाती है right at the time of birth, जैसे ही जन्म होता है तो उस टाइम पे हम उनको कवर करके पहले उनको ड्राई करते हैं और फिर स्किन टू स्किन कांटेक्ट देने की कोशिश करते हैं मदर से, ताकि ब्रेस्ट फीडिंग भी इनिशिएट हो और टेम्परेचर भी रेगुलेट हो।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
जी, ये स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट को ही कंगारू मदर केयर कहा
ओके।
हाँ जी, बिल्कुल।
जाता है।
हाँ जी, इसी को कंगारू मदर केयर भी कहते हैं।
जी।
दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि जब ऐसा होता है उससे टेम्परेचर के साथ साथ, ठीक है, हमें ब्रेस्ट फीडिंग इनिशिएट भी करानी होती है, तो इसलिए स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट से हम आधे घंटे के अंदर ब्रेस्ट फीडिंग इनिशिएट करा सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
अगर आप एक गोल्डन रूल माने तो वो ये होता है कि अगर हमें दो लेयर चाहिए कपड़ों की, ठीक है, तो हमारे बच्चों को एक लेयर एक्स्ट्रा चाहिए होगी अपना टेम्परेचर रेगुलेट करने के लिए।
हम्म हम्म। जी।
एट द सेम टाइम गर्मी भी लगती है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम गर्मियों में ओवर रैप कर दें जिसकी वजह से बच्चे को बुखार आ जाए।
ओके। हम्म, अगर आपके भी जहन में कुछ सवाल हैं कि अपने नन्हे मुन्नों की देखभाल कैसे की जाए तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर नोट कर लीजिए, ज़ीरो डबल वन हमारा कोड है और नंबर है two three zero nine seven five three two.
शून्य एक एक दिल्ली का एसटीडी कोड और नंबर है दो तीन शून्य नौ सात पाँच तीन दो। आज हम फोकस कर रहे हैं इन्फेंट चाइल्ड केयर, यानी शून्य से लेकर एक साल तक के बच्चों से जुड़ा आपका कोई सवाल है तो आमंत्रित है। विशेषतः हम नियोनेटल यानी पहले महीने पर रहेंगे। तो जैसा डॉक्टर सौरभ ने भी ब्रेस्ट फीडिंग का कहा, तो डॉक्टर सुगंधा, जब हम कहते हैं छः महीने बच्चे को सिर्फ माँ का दूध दीजिए, तो कई बार बड़े सवाल उठते हैं, क्या पानी भी नहीं पिलाना, कोई हनी दे देता है, कोई कुछ और, सिर्फ माँ का दूध, कुछ भी और नहीं?
हम्म।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा सवाल किया क्योंकि अब गर्मियाँ आ रही हैं तो ये सब माओ का सवाल होता है कि इतनी गर्मी में क्या पानी भी ना दें। तो मैं बिल्कुल क्लियरली बताना चाहती हूँ कि बच्चा पैदा होने के बाद पहले छः महीने माँ के दूध में बच्चे को पूरा पोषण और पानी भी मिलता है।
हम्म हम्म।
आपको ऊपर से पानी पिलाने की भी ज़रूरत नहीं है और शहद, घुट्टी या कोई और चीज़ देने की भी ज़रूरत नहीं है।
ओके,
जी।
बॉडी नेचर नहीं ऐसा प्रकृति ने बनाया है कि माँ के दूध में उतना पानी होगा जितनी ज़रूरत होगी, तो अलग से पानी देने की गर्मियों के मौसम में भी कोई ज़रूरत नहीं है मई जून में।
हम्म। जी। डॉक्टर सौरभ, अभी कैंगरू मदर थेरेपी की बात की तो अ, अक्सर आजकल हम देखते हैं कि अ, फादर से भी बच्चे को चिपका दिया, अ, चिपका के रखा जाता है, तो क्या उसके पीछे भी यही लॉजिक है?
हाँ जी, बिल्कुल सेम लॉजिक है जी। ठीक है, कंगारू मदर केयर और आप कह सकते हो कंगारू फादर केयर, बात एब्सोल्युटली।
तो कैंगारू पेरेंट केयर कह दें। <laughs>
<laughs> हम्म।
ठीक है, तो ये खासकर उन बच्चों के लिए होता है जिनका जो जन्म पे वेट होता है वो कम होता है।
हम्म। अच्छा।
ठीक है, और इससे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। एक तो हमने पहले ही बात करी कि इम्पॉर्टेंट है इसका टेम्परेचर रेगुलेट करना।
हम्म।
ये पेरेंट की और बच्चे की बॉन्डिंग को बढ़ाता है।
मदर में इंपॉर्टेंस ये है कि उससे ब्रेस्ट फीडिंग इनिशिएट होती है, बॉन्डिंग बढ़ती है, तो बच्चों का डेवलपमेंट अच्छा होता है।
ओके। जी।
तो इसलिए जितना ज़्यादा हम ये चीज़ करा सकते हैं, खासकर लो बर्थ वेट बेबीज़ में, उतने आगे के रिजल्ट्स अच्छे होते हैं।
जी डॉक्टर सुगंधा, जब एक नवजात शिशु आता है घर में खुशी बहुत होती है, लेकिन क्योंकि हो सकता है अगर वो पहला बेबी है तो आपके पास अनुभव नहीं है उसे उठाए कैसे, और भले आप उसके वेलविशर हैं, जाने अनजाने गलत उठाए तो उसको चोट लग सकती है। What's the right way to hold a newborn?
Parenting के लिए बहुत रॉकेट साइंस नहीं है, <laughs> पेरेंट्स को डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। <laughs> आप पेरेंट बनने के साथ ही बिल्कुल तैयार हो जाते हैं। तो हम बेसिकली जब बच्चे को उठाते हैं, मेन है कि आपको उसको पूरा सपोर्ट करके उठाना चाहिए कि उसकी नेक अनसपोर्टेड नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि नेक सपोर्ट आने में दो से तीन महीने लग जाते हैं।
हम्म।
तो नेक सपोर्टेड होना चाहिए, नीचे से बटक सपोर्टेड होना चाहिए। और ये सेम कॉन्सेप्ट रहेगा जब ब्रेस्ट फीड कराएंगे कि बच्चा पूरी तरह सपोर्टेड होना चाहिए, स्ट्रेट लाइन में होना चाहिए, ऐसा नहीं बॉडी एक तरफ गिर रही है।
ओके। हम्म हम्म।
तो दिस इज़ द मतलब सिंपल चीज़ है, एकदम साधारण सी चीज़ है।
हम्म
तो पेरेंट्स बिल्कुल नहीं सोचें कि ये बच्चा है अब इसको उठाना एक एक अलग साइंस है जो सीखनी है।
हम्म। हम्म।
तो ये बिल्कुल नॉर्मल वे में कि बच्चा पूरी तरह सपोर्टेड होना चाहिए, मतलब संभला हुआ होना चाहिए जब आप उठाते हैं तो।
जी जी। लेकिन इनिशियली जब बच्चा बॉर्न होता है, बहुत सारी मदर्स एक प्रॉब्लम फेस करती हैं, अ, बच्चे को वो लैचिंग इशू हो जाता है, वो ठीक से अ, अ, कहते हैं ना ब्रेस्ट फीड नहीं लेता है।
यस। हम्म।
तो ऐसे में एक तो अलग तरीके की टेंशन मदर को हो जाती है, साथ में समझ नहीं आ रहा होता कि कैसे करें, किस तरीके से उसको फीड कराएं, तो क्या करें, क्या सही टेक्निक है?
तो जो बच्चे पूरे समय के पैदा होते हैं उनमें यूजुअली इतना प्रॉब्लम नहीं होता अगर हम उस बच्चे को ठीक से पोजीशन करें तो।
हम्म।
लेकिन आपकी बात सही है, जो मदर्स स्पेशली प्राइमरी मदर्स पहला डिलीवरी होता है तो उनको लैच करने में दिक्कत होती है, तो बच्चा फीड नहीं कर पाता।
जी।
तो दो तीन चीज़ों का ध्यान रखें जब ब्रेस्ट फीड कराएं। एक तो पहले जो मदर है वो खुद ठीक से सपोर्टेड बैठे अपनी पोजीशन में, चेयर पे या बेड पे, अपनी बैक सपोर्ट लेके।
हम्म हम्म। हम्म
आई लॉन मेरे को कोई मतलब मैं दिखा भी सकती हूँ करके कि यूजुअली मदर्स ना ऐसे करके दूध झुक के पिलाती हैं, जिससे क्या होता है कि उनके अपनी कमर में भी दर्द होता है और बच्चा लैच भी नहीं कर पाता।
हम्म।
और लेट के भी ब्रेस्ट फीड नहीं करना है।
लेट के करा सकते हैं, I come
अच्छा, करा सकते हैं।
अच्छा, Okay.
to that, yes. लेकिन जब आप बच्चे को लैचिंग सिखा रहे हैं तब आप शुरू में अपना पीठ को सपोर्ट दे के बैठिए, चाहे चेयर पे चाहे बेड पे, पर आप सपोर्टेड होने चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और बच्चे को जैसे मैंने बताया कि सीधा रखना, कि उसको सर रखना अपनी कोहनी में और नीचे से उसके कुल्लों को भी सपोर्ट करना।
ओके।
बॉडी स्ट्रेट लाइन में होनी चाहिए। बच्चे को अपने ऊपर लाना, ऐसे दूध पिलाने की बजाय अपने ऊपर लेके आना।
ओके। हम्म।
और जब आप बच्चे जब बच्चा मुंह खोलता है तो बच्चे को छाती के अंदर सिर्फ माँ का जब दूध पिलाते हैं तो निप्पल के आसपास एक काला हिस्सा रहता है जिसको हम एरियोला बोलते हैं, वो भी बच्चे के मुंह में रहना चाहिए पूरा, क्योंकि उसी के नीचे से ही ऐसे छोटे छोटे वो होते हैं, डक्ट्स होते हैं जहाँ से दूध निकलता है।
हाँ हाँ। ओके। हम्म हम्म हम्म
तो अगर आप वो पूरा काला हिस्सा बच्चे के मुंह में जाने देते हैं और बच्चे को इतना करीब रखते हैं कि उसका पेट और आपका पेट छू रहा है और इस तरीके से आपने पकड़ा हुआ है, तो आपका लैचिंग में कोई इशू नहीं आएगा।
हम्म। आजकल जो मार्केट में फीडिंग पिलोज अवेलेबल हैं, क्या वो हेल्पफुल रहते हैं?
जी।
एक्चुअली अगर आप पोजीशन ठीक कर रहे हैं तो कोई इशू नहीं है। अगर आपको ऐसे रखने के लिए नीचे सपोर्ट चाहिए बच्चे की तो you can keep, otherwise बच्चे को
okay.
जी।
बस अगर आप इसकी बजाय अपने ऊपर ले लें तो और बच्चे के मुंह में पूरा हिस्सा रहे तो यूजुअली कोई प्रॉब्लम नहीं आती फीड कराने में।
जी। जी। जी, वैक्सीनेशन की बात करना चाहेंगे, इम्यूनाइजेशन की, तो डॉक्टर सौरभ, क्योंकि आजकल तो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी होती है, माँ बाप को तो पता ना भी हो तो अपने आप कुछ वैक्सीन्स लग जाती हैं, फिर भी आप क्या हिदायत देंगे पेरेंट्स को, क्या पता होना चाहिए कौन सी वैक्सीन कौन से इंजेक्शन ज़रूरी है?
हाँ जी, बिल्कुल जी। देखिए, एक तो होता है वैक्सीनेशन और एक होता है कुछ एसेंशियल इंजेक्शंस जो हर बच्चे को जन्म पे लग जाना चाहिए, and that is vitamin K.
हम्म।
अच्छा,
तो विटामिन के का इंजेक्शन चाहे इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी हो चाहे कहीं और डिलीवरी हो, विटामिन के लगाना ज़रूरी होता है, नहीं तो उसके secondary vitamin K deficiency bleeding होने के चांसेस बच्चों में रहते हैं।
तो क्लॉटिंग
ओके।
हाँ जी, vitamin K is a clotting factor जो नवजात शिशु शिशु में नहीं होता क्योंकि उनके अंदर कोलोन्स में बैक्टीरिया वगैरह नहीं होते।
हेल्प करता है। okay
जी।
दूसरी चीज़ जब आती है इंपॉर्टेंट, वो होता है जन्म के टीके। जन्म के टीकों में सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं तीन चीज़ें, एक ओरल पोलियो ड्रॉप्स, एक हेपेटाइटिस बी का इंजेक्शन और एक बीसीजी का इंजेक्शन जो कवर करता है ट्यूबरकुलोसिस को।
हम्म।
तो ये जन्म पे डिलीवरी के बाद फर्स्ट 24 आवर्स में लग जाना चाहिए ताकि जब बच्चा घर जाए माँ के साथ तो कम से कम ये चीज़ लगी हो।
हम्म। जी।
उसके बाद के जो टीके आते हैं वो होता है डेढ़ महीने पे, ढाई महीने पे और साढ़े तीन महीने पे
जी
okay.
as per the government schedule.
जी
और एक आता है एमएमआर का इंजेक्शन जो लगता है नौ महीने पे।
ओके
तो पहले एक साल में गवर्नमेंट जो इम्यूनाइजेशन स्केड्यूल है उसके अकॉर्डिंग ये टीके लग जाने चाहिए।
हम्म। जी।
जी, और इसका चार्ज ज़रूर आप डॉक्टर से अस्पताल से ले लें। फिलहाल पहले कॉलर हैं फ़ोन लाइन पर। हेलो जी, टेलीविज़न का वॉल्यूम कम करके जल्दी से सवाल करिए और किलकारियां हम सुन रहे हैं।
सवाल कर दिया है कि मे, मेरा बच्चा जो अढ़ाई महीना का है ना, वो बहुत थूक निकालता है।
हम्म। जी।
और जो पोलियो ड्रॉप जो देते हैं उसमें कितना घंटा बुखार रहता है?
डॉक्टर साहब जी जी डॉक्टर साहब।
देखिए, पोलियो ड्रॉप्स देने पे कोई बुखार आने का कारण नहीं है, ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है। और रही बात बहुत ज़्यादा थूक निकालने की, तो दो से तीन महीने का बच्चा है में एक कंसेप्ट होता है जिसे हम कहते हैं माउथिंग, मतलब बच्चा अपने हाथ मुंह में डालता है। जब हाथ बच्चा मुंह में डालेगा तो उसके सेकेंडरी सलाइवेशन मतलब थूक निकालना बहुत ही कॉमन है और ये नॉर्मल चीज़ है।
हम्म।
This is absolutely normal, इसमें कोई भी घबराने की बात नहीं है।
जी।
जी।
डॉक्टर सुगंधा, जब अ, हम फीड कराते हैं तो बर्प दिलाने में बड़ी दिक्कत होती है, मतलब आधा आधा घंटा लग जाता है, बच्चा बर्प नहीं लेता है, तो क्या है सही तरीका और क्या अगर वो टाइम लगा रहा है तो वो सही है?
नहीं, बर्पिंग जो है अगेन वही मैं बता रही हूँ कि ये सारी चीज़ें जो हैं बड़ी प्राकृतिक हैं और बड़ी इजीली हम उनको आदत डाल सकते हैं।
हम्म,
तो बर्पिंग क्या होता है कि जब बच्चा दूध पीता है तो कभी हवा भी उसके पेट में चली जाती है और जब वो हवा निकलती है तो उसके साथ वो वॉमिटिंग हो सकती है।
वो डकार डकार आता है।
तो उसको रोकने के लिए, उस उल्टी को रोकने के लिए हम पहले ही डकार दिला देते हैं कि हवा निकल जाए, अंदर ना रहे।
हम्म।
तो बच्चे को सीधा रखें, कंधे पे रखें अच्छी थपकी दे।
अच्छा।
एंड यूजुअली बच्चे बड़े आराम से डकार ले लेते हैं और अगर डकार नहीं भी आती है और उसके बाद अगर थोड़ा सा दूध बच्चा दही जैसा निकाल रहा है पर अदरवाइज़ बच्चा हेल्दी है और वेट गेन कर रहा है तो कोई वरी नहीं है,
हम्म।
तो डॉक्टर साहब बिल्कुल वरी नहीं होती अगर बच्चा हेल्दी है और पैदा होने के बाद हम खुशी खुशी घर भी ले आए, लेकिन पहले महीने में ऐसे कौन से वार्निंग साइंस हैं कि
कोई चिंता की बात नहीं है।
हम्म।
हम अब इंतजार न करें, वापस अस्पताल आए?
बिल्कुल, बहुत बहुत अच्छा सवाल पूछा है, क्योंकि नवजात शिशु के साथ यही दिक्कत है कि जब वो बीमार होते हैं तो उनके साइन इतने हल्के होते हैं कि बहुत बार माँ बाप को पता नहीं चलते हैं।
हम्म।
तो जब आप नवजात शिशु को घर लाते हैं तो जो चार पांच चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए और एकदम डॉक्टर के पास जाना चाहिए, जिसे कहते हैं कि तुरंत जाइए, when to return immediately.
हम्म।
एक है जब बच्चा दूध पीना बंद कर दे, जो बड़ा अच्छा बच्चा दूध पी रहा था, अच्छी अच्छी तरीके से सक कर रहा था ब्रेस्ट पे, और अचानक आपको लगता है वो दूध पीने में ढीला पड़ गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट साइन है, आप इमीडिएटली जाइए।
ओके।
दूसरा, आपको सुस्त लग रहा है, दूध नहीं पी रहा, उसका सुस्त लग रहा है, जो बच्चा अच्छा खेल रहा था वो सुस्त हो गया।
हम्म।
इसके अलावा बच्चा ठंडा पड़ना, जबकि आपने बच्चे को ठीक से आ, कमरा भी गर्म है, कपड़े भी ठीक से पहनाए, फिर भी बच्चा ठंडा पड़ रहा है, या उसको बुखार आ रहा है।
हम्म।
नवजात शिशु को बुखार आना ऐसी चीज़ नहीं है कि घर पे दवाई दे के हम बैठ जाएं, आपको इमीडिएटली हॉस्पिटल जाना है।
हम्म।
मैं चार पांच ही बताऊंगी, अदरवाइज पेरेंट्स भूल जाते हैं।
जी जी।
जी।
इन चार के अलावा एक पांचवा ज़रूर, जब बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो, अगर लगे बच्चा तेज़ सांस ले रहा है या मुश्किल हो रही है सांस लेने में, तो ये पांच ये पांच लक्षण तो बिल्कुल आपको ध्यान रखने चाहिए।
हम्म। जी डॉक्टर सौरभ, अभी जैसे गर्मी का मौसम है, ये जो पांच चीज़ें बताई, बॉडी टेम्परेचर की भी बात बताई, एसी की आजकल सबको आदत है, लेकिन ये समझ नहीं आता बच्चे को एसी में रखें कि फैन में रखें, ब्लैंकेट उड़ाएं, छोटी सी पतली सी शीट उड़ाएं, क्या करें?
ठीक है, देखिए जी, जो बच्चे पूरे समय पे पैदा होते हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं होती है।
हम्म।
अगर आप उस रूम में हैं और आपको नॉर्मल लग रहा है तो बच्चे को भी नॉर्मल लगेगा। इसमें भी बच्चे को दो लेयर्स हमेशा होनी चाहिए, एक अंदर का एक लेयर और उसके ऊपर एक लेयर कपड़े का और।
ओके। हम्म।
इसके अलावा थर्ड एक स्वैडलिंग क्लॉथ जिसे हम कहते हैं, कॉटन का एक क्लॉथ बना के रखा ताकि बच्चा थोड़ा टक्ड इन रहे, ये बेटर रहता है।
हम्म।
जब आप फीड कराते हैं तो आप ये क्लॉथ को हटा देते हैं।
ओके।
ठीक है, अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर हम ये देखें कि बच्चे का टेम्परेचर रेगुलेटेड है, मतलब उसके हाथ पाँव छू के देखिए, उसके हाथ पाँव ठंडे नहीं होने चाहिए।
हम्म।
अगर हाथ पाँव ठंडे हो रहे हैं मतलब उसको एक कपड़े की लेयर की और ज़रूरत है।
ओके।
एसी का टेम्परेचर बिल्कुल आप यूज़ कर सकते हैं और एसी को हम प्रेफर कर सकते हैं ओवर अ फ़ैन, क्योंकि फ़ैन से हवा तेज़ चलती है, हवा और ब्रीज़ होगी तो नाक जल्दी बंद होता है, छींकें ज़्यादा आती हैं, नेज़ल ब्लॉकेज की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है।
हम्म।
एसी को 25 का टेम्परेचर आराम से सेट करिए, रूम का टेम्परेचर 25-26 के आसपास होगा तो एक कंफर्टेबल टेम्परेचर है, इसलिए हम एसी भी प्रेफर कर सकते हैं ओवर फ़ैन।
ओके। हम्म। हम्म।
और अगर हम फ़ैन चला रहे हैं तो हम हल्की स्पीड पे चलाएं।
ओके।
और मई जून में डॉक्टर साहब मच्छर हमें बहुत परेशान करते हैं, नींद ही नहीं आती। <laughs> छोटे बच्चे को अगर मच्छर काट ले, मक्खी, कोई इंसेक्ट बाइट, कैसे प्रोटेक्ट करें?
बिल्कुल वही तरीके हैं जैसे हम बड़ों को करते हैं कि आपके घर में एक तो स्प्रे वगैरह या कहीं पानी का कलेक्शन नहीं हो, पहले तो सोर्स ही नहीं होना चाहिए, नेट डोर्स लगा के रखें कि मच्छर एंटर ना करे, तो बेस्ट is कि मच्छर आए नहीं।
अच्छा
हम्म।
और उसके बाद भी है तो फिर मच्छरदानी लगा के कि बच्चे को सोते हुए मच्छर, क्योंकि नवजात शिशु को भी ये सारी बीमारियां वो पकड़ सकता है, मलेरिया, डेंगू, ऐसा नहीं है कि बच्चे नहीं पकड़ते मच्छरों से काटेंगे, तो उनको भी वैसे ही बचाना जैसे हमने अपने आप को भी बचाना है, पूरे परिवार को।
हम्म। हम्म, जी। जी। डॉक्टर सौरभ, आ, कुछ बच्चों को टंग टाई वाली एक प्रॉब्लम होती है, तो क्या वो इनिशियली स्टेज पे पता चल जाती है, और अगर पता चल जाती है तो क्या किया जाए, क्या उपचार है?
हाँ जी, ठीक है जी। देखो जो टंग टाई होता है इसका मतलब बच्चे का जो टंग है नीचे से चिपका हुआ है, ठीक है।
हम्म।
और ऐसे बच्चों में कई बार अगर बहुत सीवियर ये कंडीशन होती है तो बच्चे फीड लेने में उनको दिक्कत आती है।
ओके।
तो जब वो आते हैं हमारे पास तो हम हमेशा हम चेक करते हैं अगर कोई लैचिंग में इशू आ रहा है या फीडिंग में इशू आ रहा है तो कहीं ये बीमारी तो नहीं है, क्योंकि ये बीमारी है तो ये बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, टंग टाई रिलीज़ होता है, वो हम कर सकते हैं ओपीडी प्रोसीजर्स में।
हम्म। ओके।
इसके अलावा टंग टाई की जो प्रॉब्लम आती है अगर वो बहुत माइल्ड है, हल्का है, तो ये आती है बाद में, क्योंकि इसमें फिर स्पीच में इशूज़ आते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसमें देखा गया है कि अगर बच्चा अपनी टंग निकाल पा रहा है बाहर और वो यू शेप में निकाल पा रहा है, इसका मतलब उसकी टंग टाई सिग्निफिकेंट नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है।
हम्म, हम्म। ओके।
लेकिन अगर वो टंग निकाल रहा है और उसकी टंग में डब्ल्यू बन रहा है तो इसका मतलब है कि टंग टाई सिग्निफिकेंट है।
हम्म, हम्म। तो कौन सा टाइम ड्यूरेशन बेस्ट है कि वो टंग टाई रिलीज करा दी जाए?
देखिए, अगर ये प्रेजेंट कर रहा है अर्ली इन लाइफ में, मतलब लैचिंग में इशू आ रहा है, तो आप उस समय भी करा सकते हैं।
हम्म।
इसकी कोई अपर और अंडर लिमिट नहीं है, ठीक है।
ओके।
कई बार क्योंकि हमारी टंग यूज़ होती है बहुत सारे शब्द बोलने के लिए, लेटर्स बोलने के लिए, अगर आप वो नहीं बोल पा रहे हैं और वो स्पीच में इश्यूज आ रहे हैं तो हम बाद में भी कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। अ, जी। ओके।
जी, तो डॉक्टर साहब हमने न्यू बॉर्न के बारे में तो जाना, लेकिन क्योंकि हम इन्फेंट की बात कर रहे हैं एक साल तक, तो ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिहाज से इंपॉर्टेंट माइलस्टोन क्या हैं? चाहे वो स्पीच की बात हो, हियरिंग की बात हो, तीन महीने छः महीने, मोटे तौर पे किन बातों का ध्यान रखें?
हम्म।
तो आपने दो शब्दों का इस्तेमाल किया, ग्रोथ और डेवलपमेंट। ग्रोथ होता है शारीरिक विकास, मतलब बच्चे का वजन बढ़ना, लंबाई बढ़ना, सर का साइज बढ़ना, ठीक है।
हम्म।
तो वो एज के साथ हमारे वो रहते हैं कि कितना कितना गेन होना चाहिए बच्चे का। जैसे हम अंदाज़न कहते हैं वज़न में इजीली बताने के लिए कि पाँच छः महीने तक कम से कम दुगना हो जाना चाहिए और एक साल तक तिगुना हो जाना चाहिए जो जन्म का वज़न है, रफली पेरेंट्स के लिए। अदरवाइज़ हमारे चार्ट्स रहते हैं कि कितने मंथ पे कितना वेट और रेंज होती है।
लेफ्ट।
पेरेंट्स को ये भी पता होना चाहिए कि नॉर्मल वजन एक नंबर नहीं है कि इतना ही होना चाहिए, एक रेंज है।
हम्म।
और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गेन होना, कि बच्चा वज़न बढ़ा रहा है कि नहीं बढ़ा रहा, वो एक दूसरा है, ठीक है। तो शारीरिक विकास तो पता चलता है मोटे तौर पे इन तीन चीज़ों से, जो आप जितनी बार बच्चा इम्यूनाइजेशन के लिए जाएगा, एक इम्यूनाइजेशन ऐसा टाइम है कि आप डॉक्टर से मिलेंगे ही, <laughs> तो ये टाइम होता है जब बच्चे के ये वज़न, लंबाई, सर की नपाई, ये सारा कुछ हो जाता है और पता चलता है कि बच्चा नॉर्मली ग्रो कर रहा है, ठीक है।
हम्म। जी।
दूसरा आपने बात की डेवलपमेंट वर्ड की, वो है मानसिक विकास, कि बच्चा जन्म के बाद से जो सीखना शुरू कर देता है, तो उसको भी हम मोटे तौर पे देखते हैं कि एक तो बच्चे का मोटर, मोटर मीन्स चलना फिरना सीखना, मतलब है पहले बच्चा गर्दन संभालेगा दो ढाई महीने तीन महीने तक, उसके बाद बच्चा बैठना शुरू करेगा बिना सहारे के बैठना।
हम्म। हम्म, हम्म।
पहले बच्चे आगे हाथ रख के बैठते हैं सहारा लेके, फिर बच्चे बिना पकड़े बैठना शुरू कर देते हैं और एक साल तक तो ये बैठना बच्चे का नौ दस महीने तक
बैठते हैं। हम्म।
जी
बिना बैठे आ, बिना पकड़े आ जाता है।
जी
एक साल तक बच्चा पकड़ के खड़ा होना भी शुरू कर देता है।
ओके।
हम्म।
मोस्टली आपको जन्मदिन की तस्वीरें हमेशा याद रहती हैं बच्चे की, तो आपको याद होता है जन्मदिन पे मेरा बच्चा खड़ा हो गया था।
<laughs> खड़ा हो गया, चलना भी शुरू कर देते हैं आजकल।
आजकल तो मोबाइल भी देखने लगता है। <laughs> डॉक्टर साहब उत्तराखंड से कॉलर हैं, उनका
<laughs>
हाँ जी प्लीज़ आप पहले कॉलर ले लीजिए।
सवाल ले लें। दिनेश जी, हेलो
हाँ, गुड मॉर्निंग।
जी, गुड मॉर्निंग
मेरा सवाल ये छः महीने का बच्चा है और वो उसे ना कफ है ना कोल्ड है, बट वो नाक से सांस नहीं ले पाता, मुंह खोल के रखता है।
जी।
तो कफ कोल्ड की भी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इसके लिए क्या किया जाए?
जी।
जी डॉक्टर सौरभ।
देखिए, छोटे बच्चों में नेज़ल ब्लॉकेज जो आप बता रहे हैं कि मुंह खोल के सांस लेने का मतलब ये हो गया कि बच्चे का नाक बंद है, ये बहुत ही कॉमन है। इसका मतलब या तो हम एनवायरनमेंट मतलब उसका जो रूम टेम्परेचर है वो ठीक से मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, या फिर बच्चों की नॉस्ट्रिल्स जो होती है बहुत नैरो होती है, छोटी होती हैं, तो इसके लिए सलाइन ड्रॉप्स, नमक के पानी की ड्रॉप्स आती हैं, अगर आप वो डाल लेंगे तो बच्चे का नाक खुलेगा और बच्चा वापस मुँह से मुँह बंद करके नाक से सांस लेने लगेगा।
हम्म, हम्म। जी। जी।
जी।
अ, डॉक्टर, शिशु की सेहत तभी बेटर रहती है जब उसकी माँ की सेहत अच्छी हो। तो चलते चलते आपसे वो टिप्स, आप दोनों से ही वो टिप्स जानना चाहेंगे हम कि क्या, अ, अ, वो, अ, शुरू की सावधानियां हैं, डाइट है, जो भी है, किस तरीके की, अ, प्रिकॉशंस ले, किन स्टेप्स को फॉलो करे एक मदर अपनी हेल्थ को अच्छा रखने के लिए।
बिल्कुल, हेल्दी बेबी के लिए हेल्दी मदर एसेंशियल है, क्योंकि माँ खुद स्वस्थ होगी तभी बच्चे को, बच्चे का पूरा देखभाल भी कर पाएगी और बच्चे को अच्छे से दूध पिलाना और उसकी पूरी केयर कर पाएगी। तो और मदर खुश भी रहती है ना जब हेल्दी होती है,
Yes
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपको हैरानी होगी कि एक्चुअली मदर खुश रहे तो दूध भी अच्छा आता है,
yes yes
हम्म।
ठीक है। और मदर जितनी दर्द में रहे, तकलीफ में रहे, दूध आना बंद हो जाता है। तो मदर की हेल्थ हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें दो तीन चीज़ें हैं। एक तो अगर मदर को कोई हेल्थ का इशू है,
yes yes
जी।
ब्लीडिंग या कुछ, उसका हॉस्पिटल से ट्रीटमेंट होना बड़ा ज़रूरी है।
जी
हम्म।
Number two, I just add diet, कि अपना खाना अच्छा रखें।
हम्म।
जी
बहुत सारे ना हमारे यहाँ मिथ्स हैं कि माँ को घी नहीं देना, माँ को
जी जी
हम्म।
माँ को नॉर्मल खाना दीजिए।
जी डॉक्टर साहब लास्ट ट्वेंटी सेकेंड्स।
हाँ जी, देखिए, हम हमेशा ये कहते हैं अपने पेरेंट्स से कि आपकी लैक्टेशन, मतलब जब आप अपने बच्चे को दूध दे रहे हैं तो वो वाली डाइट जो होती है वो प्रेगनेंसी से बेटर होनी चाहिए, क्योंकि वो मदर की हेल्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट है और बच्चे के लिए भी इंपॉर्टेंट है।
जी
हम्म।
तो मदर के लिए भी कैल्शियम सप्लीमेंटेशन, आयरन सप्लीमेंटेशन जो प्रेगनेंसी में चले थे वो लैक्टेशन के दौरान भी चलने चाहिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं बेबी को भी ट्रांसमिट होते हैं।
जी। जी।
जी बिल्कुल
और अगर हैप्पी मदर है तो हैप्पी बेबी है।
जी।
हैप्पी बेबी है।
Happy mother, happy father, happy family will ensure happy child. आज कार्यक्रम में आके बातचीत करने के लिए और जो किलकारियाँ सुनी वो आनंद ही आ गया।
बहुत खुशी हुई। <laughs>
Thank you very much,
Thank you so
Thank you.
thank you.
much.